चलिए बनाते हैं मूली से एक ऐसी डिश जिसे बड़े तो क्या बच्चे भी मांग मांग के खाएँगे। और इसे बनाना बेहद ही आसान है और इसे बनाने के लिए कुछ ज़्यादा चीज़ की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। आपके घर पे जो मौजूद है उसी से ही आप बना सकते हो। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है अदरक, लहसुन, ग्रीन चिल्ली, इन सबको बहुत अच्छे से ग्रेट कर लिया है और थोड़ी सी धनिया पत्ता भी ऐड किया है। अभी जो आप देख रहे हो यहाँ पे मैं रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ। इसके पहले मैंने अजवाइन और काला जीरा डाला था। जैसे कि मैंने मूली को पहले ही ग्रेट करके और थोड़ी सा नमक डाल करके आधे घंटे के लिए रख दिया था इसे, ताकि जो पानी छोड़नी है वो पूरी तरह से छोड़ दे। तो इसमें हम नमक नहीं मिलाएँगे, ऑलरेडी इसमें नमक एडेड है, तो इसीलिए अभी नहीं डालेंगे नमक। और जो स्टॉक है मूली की जो बची हुई जो पानी है इसको भी मैं साइड रख दूँगी, इसको बाद में मैं इस्तेमाल करूँगी इसी डो में। तो जैसा रिक्वायर्ड होगी मैं इसको यूज़ करूँगी। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी मैदा लिया है, अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी आटा। तो ये जो चीज़ मैंने यहाँ पे दोनों का मिक्सचर दिया है आटा और मैदा का, आप चाहो तो सिर्फ आटा से भी इसे बना सकते हो या फिर आप चाहो तो पूरी तरह से मैदा से भी इसको बना सकते हो पराठे। तो ये आप पे ही है या फिर मेरी तरह फिफ्टी फिफ्टी का भी यूज़ कर सकते हो। मैदा से होगा ये जो पराठे जो है बहुत अच्छी क्रिस्पी बनेगी, इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ी सी ऐड किया है। अब जो मूली का जो स्टॉक है इसी से मैं डो बना लूँगी और बाकी का जो बच जाएगी थोड़ी बहुत उसको मैं किसी सब्ज़ी वगैरह में यूज़ कर लूँगी। तो चलिए एक अच्छा सा डो बना लेते हैं इसका। और जो डो है वो ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, इसको टाइट ही रखना है ताकि बेलने में आसानी हो। तो ये देखिए हमारी डो बनकर रेडी है। अब इसके स्मॉल बॉल्स बना लेते हैं ताकि इसकी पूरिया के शेप या फिर पराठे आपको जो बनाना है आप इसको बना सकते हो। तो मैं यहाँ पे पराठे बनाने जा रही हूँ तो उसके हिसाब से मैं इसकी छोटी छोटी लोइयाँ काट ले रही हूँ। तो चलिए फटाफट से लोइयाँ काट कर अब इसको बेलते हैं, फिर इसके एक छोटे छोटे पराठे बनाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे एक छोटी सी टिप्स देना चाहूँगी आप लोगों को मूली पराठे या फिर मूली के कोफ्ते को लेकर। आप जब भी मूली के पराठे या कोफ्ते बनाओगे आप हमेशा मेक श्योर करना कि पहले उसे ग्रेट करके नमक से मैरिनेट करके रख देना कम से कम आधे घंटे के लिए। नमक मिलाने से होगा ये जो मूली में जो पानी है बहुत अच्छे से वो निकल आती है और आपको मूली को स्क्वीज़ करने के बाद में जो स्टॉक निकलती है आप उसको हंड्रेड परसेंट यूज़ कर सकते हो, चाहे वो डो बनाने में हो या फिर आप कोफ्ते बनाते हो तभी वो लास्ट में आप यूज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से होगा क्या, आपको कुछ भी चीज़ फेंकने नहीं पड़ेंगे और आप इसको हंड्रेड परसेंट जो है यूज़ कर सकते हैं। और इससे और एक फ़ायदा ये है कि जो उसके न्यूट्रिएंट है वो भी बरकरार रहेगी। फ्रेंड्स यहाँ पराठे को अच्छे से क्रिस्पी करके फ्राई कर लेते हैं बोथ साइड। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। अभी क्या करेंगे, दो तरफ से अच्छे से बादामी कलर जैसे इसको भून लेना है। और तेल की मात्रा मैंने थोड़ी सी ज़्यादा दी है, यूजुअली मैं इतना नहीं डालती, पर आज थोड़ी सी क्रिस्पीनेस लाने के लिए थोड़ा ज़्यादा यूज़ किया है। तो देखिए हमारे पराठे यहाँ पे बनकर तैयार है फ्रेंड्स। तो आप लोगों को वीडियो कैसे लगी मुझे बताना। मिलती हूँ कोई नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।